रतलाम जाबवा के सांसत गुमान सेहं डामोर निर्वाचत हुए है और सांसत निर्वाचत होने की बाद वो पहले बार दिल्ली पहुचे और वहाँ उन्होंने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से मुलाकात की हम आपको बताते हैं कि डामोर और मोदी की मुलाकात में क्या बाते हुई प्रधानमंत्री नरेदर मोदी से मिलने पहुचे डामोर का मोदी ने पूरा परिचे लेने के बाद सीधे ये सवाल किया कि आप चुनाव कैसे जीते डामोर ने कहा कि जिस तरह नलवनील इंजीनियर होने के बाद भी लंका जाने के लिए सेतु नहीं बना पा रहे थे तो वानरु ने राम नाम के पत्थर पानी में डालना शुरू कर दिये राम नाम के पत्थर तर गए और सेतु बन गया ठीक उसी तरह मोदी नाम से तरते हुए चुनाव जीत कर वो भी दिल्ली आ गए है जवाब सुनने के बाद प्रधान मंत्री मोदी मुस्कुरा दिये एक चर्चा में डामोर ने ये सारी जानकारी दी साथ ही उन्होंने कोपचारिक चर्चा में कहा कि कड़कनाथ मुर्गे पर जल्द ही दाग्टे कर चारी कर दिया जाएगा और इसे राष्टे इस तर पर कड़कनाथ को पहचान मिलेगी और भील पल्टन के लिए मुसा खेडी इंद और में जमीन आवंटित की गई है यहां के युवाओं को भी भील पल्टन में शामिल किया जाएगा और उन्हें देश की सीमा पर लड़ने का मौका दिया जाएगा तो आखिरकार डामोर तो मोधी नाम के सेतु से तर गए है सब्सक्राइब आर चानल और प्रेस दे बेल आइकन फोर मोर अब्डेट्स